नमस्कार प्रणाम, मैं आदित्य गर्ग, आप देख रहे हैं inkhabar आईपीएल। आपको बता दें जो रात में जो मैच हुआ है चेन्नई सुपर किंग और केकेआर के बीच, चेन्नई ने आईपीएल 2023 के सबसे बड़े स्कोर बना दिए। इतने बड़े स्कोर कि केकेआर सपने में भी नहीं सोच सकती थी कि इतना बड़ा स्कोर उनको चेज करना होगा। आपको बता दें कि चेन्नई ने 235 रन टोटल बना दिए सिर्फ 20 ओवर के मैच में। तो आज इसी मैच से रिलेटेड बात करेंगे। आपको बता दें कि चेन्नई ने इस मैच को उनचास रनों से जीत लिया है। क्या समीकरण रहा, कैसे किसने रन बनाया, सब आपको बताते हैं। आईपीएल के 16वें सीजन में चेन्नई सुपर किंग्स का शानदार प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ मुकाबले में उनचास रनों से मैच को अपने नाम करने के साथ चेन्नई की टीम ने इस सीजन में अपनी पांचवी जीत दर्ज करने के साथ अब पॉइंट्स टेबल में भी पहला स्थान हासिल कर लिया है। इस मुकाबले में चेन्नई की तरफ से बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी में भी बेहतर प्रदर्शन देखने को मिला। 236 रनों के विशाल लक्ष्य का पीछा करने उतरी कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की शुरुआत बेहद खराब देखने को मिली। टीम ने एक के स्कोर पर ही अपने दोनों ओपनिंग बल्लेबाज के विकेट गंवा दिए। सुनील नारायण जहां शून्य पर पवेलियन लौटे, वहीं नारायण जगदीशन एक रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद कप्तान Nitish Rana ने वेंकटेश अय्यर के साथ मिलकर पारी को संभालते हुए पहले छह ओवर में स्कोर को दो विकेट के नुकसान पर 38 रनों तक पहुंचाया। कोलकाता की टीम को इस मैच में तीसरा झटका वेंकटेश अय्यर के रूप में 46 के स्कोर पर लगा। अय्यर 20 गेंदों में 20 रनों की धीमी पारी खेलने के बाद मोइन अली के गेंद पर एलबीडब्ल्यू हो गए। इसके बाद 70 के स्कोर पर केकेआर को चौथा झटका कप्तान Nitish Rana के रूप में लगा, जो 20 गेंदों में 27 रनों की पारी खेलने के बाद रविंद्र जडेजा का शिकार बने। यहां से जेसन रॉय ने रिंकू सिंह के साथ मिलकर केकेआर की पारी को संभालने की कोशिश की और तेजी से रन बनाने का सिलसिला शुरू किया। रॉय और रिंकू के बीच पांचवें विकेट के लिए सैंतीस गेंदों में पैंसठ रनों की साझेदारी हुई। जेसन रॉय इस मैच में 26 गेंदों में पांच चौके और पांच छक्के की मदद से इकसठ रन की पारी खेलने के बाद पवेलियन लौटे। 135 रन के स्कोर पर पांच विकेट गंवा चुकी कलकत्ता की टीम के लिए इस मुकाबले को जीतना पूरी तरह से असंभव हो गया था। टीम को आखिरी चार ओवर में 80 रन बनाने थे और लगातार तेज गति से रन बनाने के दबाव में केकेआर विकेट गंवाती दिखी। रिंकू सिंह ने जरूर तिरपन रनों की पारी खेली, लेकिन वह टीम को इस मैच में बड़ी हार से बचा नहीं सके। केकेआर की टीम इस मुकाबले में 20 ओवर के बाद आठ विकेट के नुकसान पर एक सौ छियासी के स्कोर तक पहुंचाने में कामयाब रही। चेन्नई की तरफ से गेंदबाजी में तुषार देशपांडे और महेश तीक्षणा ने दो-दो विकेट अपने नाम किए। इसके अलावा आकाश सिंह, मोइन अली, रविंद्र जडेजा और परीक्षणा ने एक एक विकेट हासिल किए। इस मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स की बल्लेबाजी को लेकर बात की जाए तो उसमें डेवोन कॉनवे और अजिंक्य रहाणे की बेहतरीन फॉर्म मैदान पर दिखी, सभी को देखने को मिली। कॉनवे ने अपनी शानदार फॉर्म को दिख जारी रखते हुए इस मुकाबले में 40 गेंदों में छप्पन रन की बेहतरीन पारी खेली। इसके अलावा अजिंक्य रहाणे ने 200 से अधिक के स्ट्राइक रेट के साथ इकहत्तर रन की नाबाद पारी खेली। सीएसके की तरफ से शिवम दुबे ने भी 50 रनों की तेज वाली पारी खेली, जिसमें 20 ओवर में 4 विकेट के नुकसान पर 235 के स्कोर तक पहुंचाने में कामयाब रही। आपको बता दें कि जिस हिसाब से चेन्नई ने यह मुकाबला जीता है, एक तरफा दबदबा महेंद्र सिंह धोनी का रहा के के आर के तरफ से। और जो आपको बता दें कि जो अजिंक्य रहाणे 2.0 वर्जन अपना लेकर आए हैं, अजिंक्य रहाणे को एक तरह से टेस्ट का प्लेयर देखा जाता है, लेकिन वो 2-3 मैच आईपीएल के चेन्नई के लिए ऐसा खेल गए हैं जहां पे वो 29 गेंद में 70-71 रन बना दे रहे हैं और स्ट्राइक रेट 200 से पार हो जा रही है। और अब तो चेन्नई सुपर किंग टेबल टॉपर हो गई है, नंबर 1 पे है। तो जो भी अपडेट होगा, आज भी मैच होंगे, वो भी आपसे साझा करेंगे, लेकर आएंगे सारा कुछ अपडेट आपके साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए inkhabar.